आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Kurukh Exams Oraon TV jh में। आज की क्लास में हम JSSC CGL का जो 28 तारीख को पेपर हुआ था, है ना, तो उसी का हम लोग कुड़ुख का पेपर डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो आप लोग के लिए इम्पॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि इससे आप लोग को पता चलेगा कि आपकी गलतियां क्या थी, है ना, और उसे आप अगले बार उस चीज़ों को सुधारें। और किस टाइप का क्वेश्चन पूछ रहा है, अगर कुछ क्वेश्चन थोड़ा टफ जो दे रहे हैं तो वो किस टाइप का क्वेश्चन पूछ रहे हैं जो कि आपको देखने के लिए मिल सकता है। तो उन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम लोग बात करेंगे, है ना। चलिए तो क्लास को आगे बढ़ाते हैं। इजी तो वैसे तो काफ़ी क्वेश्चंस इजी थे और थोड़े बहुत टफ क्वेश्चंस भी थे। तो पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन है आपका, कुकोय बारात टीप नू बार बबुस डैश नू नुकरी नना लगियस। देखिए वो आपका रेलवे में नौकरी करते थे, है ना, तो ऑप्शन नंबर ए है। करिचका बक, करिचका ही डैश डाड़ा मनी, यहाँ पर भेद पूछा गया है। तो जो आपका अवयव है, अवयव का तीन भेद होता है, तो ऑप्शन बी सही है। झरा तंग्यो बोथा तंग्यो चाली बली समधी जोड़ने ई डीण एका पुथी ती होचकारी। तो ये वाला जो है आपका अयंग जिया से लिया गया है। फूलो तंग्यो इस बारे में बोलती है, है ना, ये सेंटेंस फूलों की माँ ने बोला था। नेक्स्ट है आपका ये नलंग मूली रूपे ती डैश बरन ही मनी। देखिए ये वाला क्वेश्चन मुझे डाउट है क्योंकि मैंने नलंग जो शब्द है मैंने कभी सुना नहीं है, है ना, तो इसके बारे में मुझे नॉलेज नहीं है। तो अगर आप में से किसी को पता होगा तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट है आपका पांचवा, अहलाद तिर्की गही टूड़का या फिर खुजका पुथी मल्ली, यहाँ पर कौन सा किताब नहीं है इस बारे में पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर सही होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, पुरखर गही तिंका खीरी, है ना, पुरखर गही तिंका खीरी, ऑप्शन नंबर ए सही होगा आपका। और ये जो आपका चुरकी डहरे है ये आपका 1982 में पब्लिश हुआ था। कुड़ुख सहिया ये आपका 1949 में पब्लिश हुआ था। सन भी पूछ रहा है तो सारे सन भी याद होने चाहिए आप लोगों को, है ना, समय है आप लोगों के पास तो सारे सन याद कर लीजिए, मैं तो कहूँगी। तो अभी आप लोग के पास अच्छा खासा समय है, तो मैं तो यही कहूँगी कि किताबों के अगर आप लोग पब्लिक जिस साल वो पब्लिश हुआ था उसका अगर सन याद रख सकते हैं तो बहुत अच्छा होगा। तो अहलाद तिर्की ने पुरखर गही तिंका खीरी इसको नहीं लिखा है, बाद बाकी ये तीनों किताब अहलाद तिर्की जी की ही है। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रागे ही आधार ती कुड़ुख पुरखा डंडिन एवदा डाड़ा नू खिटकारी। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी मुझे ठीक से नहीं पता, पर मेरे हिसाब से इसका आंसर डी सही होना चाहिए, मेरे हिसाब से, है ना, मैं इसमें श्योर नहीं हूँ। नेक्स्ट है आपका, बिहारी लकड़स गही पुथी मल्ली।
तो बिहारी लकड़ा का इनमें से कौन सा किताब नहीं है? तो देखिए ये तीनों किताब बिहारी लकड़ा जी ने लिखा है, ये वाला किताब उन्होंने नहीं लिखा है। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, पुना डहरे, ये किताब उन्होंने नहीं लिखा है। एक और किताब, एक और इनकी किताब है आदिवासियों का सांस्कृतिक इतिहास परिचय और विकास कैसे हो, तो ये वाला भी बिहारी लकड़ा जी ने ही लिखा है, है ना। और नेक्स्ट है आपका प्रोफेसर पीयूष लकड़स गही कुंदरना डैश ईस्वी चान नू मंजकी रहचा। तो ये आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, 20 अप्रैल 1936। वैसे मुझे उम्मीद नहीं थी कि डेट और मंथ भी पूछेगा, लेकिन इन्होंने पूछ लिया है। तो नेक्स्ट है आपका अयंग गही जिया एकासे मनी, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, इबड़ा हुरमी। कोहा भी होता है, मिच्छा भी होता है, दिघा और चकड़ भी होता है। नेक्स्ट है आपका ढकरस गही एवदा खद्दर रहचर, यहाँ एवदा खद्दर के बारे में पूछा जा रहा है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है आपका कुँड़ुख़ पुरखा डंडी डैश नू खट्टका रई, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, बेड़ा और चंदो, एड़ो, मतलब दोनों में। नेक्स्ट है इंद्रजीत उराँवस गही टूड़का पुथी मल्ली, तो इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, है ना, डी, क्योंकि ये तीनों के तीनों इनकी लिखी हुई किताब है, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट है ई ख़ेख़ेल नू इन्ना निंग्है ने हूँ मल्लर एन्ने दुखे सारका गा निंगन इकला हूँ मल ईरकन रहचकन, ई नेखय चाल रहचा। तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, बगड़ू तंग आली गही, है ना। तो इस कहानी का नाम क्या है और इसके लेखक कौन है, वो आप लोग मुझे कमेंट में कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट है बेंजा नेग चारता नेग तली। अब देखिए शादी में क्या क्या आपका रीति रिवाज होता है, तो जुब्बी एरना भी होता है, चुन्ना तमकू भी होता है, कोहा पाही भी होता है, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा कि ये सारे होते हैं। नेक्स्ट है आपका एंगा जुक्की खिस्स चिआ एका गुनखी गही नमूद, नमूद तली। तो जुक्की खिस्स कहा जा रहा है, तो इसका आंसर होगा आपका डी, ठीक है, डी। नेक्स्ट है एका पिंजका ती दरप आबो आलोन अख़तारई अदिन एन्देर बअनर, तो इसका आंसर आपका सही होगा ऑप्शन नंबर सी, दरप पिंजका, है ना, दरप पिंजका। नेक्स्ट है आपका लीला नू फूलो अरा पुनैस गही खिसरन ने चिपदस, चिपदस लेड़गा, है ना, लेड़गा ही जो है, लेड़गा दोनों का, फूलो और पुनई दोनों का गला दबाता है, दोनों का गला दबाता है। नेक्स्ट है आपका लोक साहित्य गही कुँड़ुख़ बक तली। लोक साहित्य का कुँड़ुख़ बक जो है आपका वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बईता कत्थपंडी। नेक्स्ट है आपका अंजेला टीप गही टूड़ुस ने तलदस, इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, इग्नेस कुजूर। टूड़ुस इंद्रजीत उराँवस गही भुइँहरी पद्दा तली, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, भीठा पद्दा।
नेक्स्ट है 2004 नू कुँड़ुख़ भाषा साहित्य सम्मान नेकन चीतारकी रई। तो मैंने ये वाला जब टॉपिक कराया था तो मैंने आप लोगों को कहा था कि इसे याद कर लीजिएगा क्योंकि क्वेश्चन पूछेगा, क्वेश्चन बनेगा और क्वेश्चन बन भी गया। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा क्योंकि 2017 में निर्मल मिंज को यही सम्मान दिया गया था और 2004 में बिहारी लकड़ा जी को ये सम्मान दिया गया था और ये सम्मान पाने वाले बिहारी लकड़ा जी पहले कुँड़ुख़ साहित्यकार है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, देखिए, उगता गही संगी बक तेंगा, उगता का पक्षी, पक्षी इसका संगी बक होगा। नेक्स्ट है आपका पीसी बेक्स गही टूड़का पुथी तली, तो ये आपका टूड़का पुथी पूछा गया है, तो ये होगा आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, कुँड़ुख़ दर्शन और परकला। ये आपका पब्लिश कब हुआ था? ये हुआ था 1998 में पब्लिश हुआ था। नेक्स्ट है आपका ख़ई ओन्द्रका कन्नन होआ भैया रे सेंदरा टोंका लीला माकन लवआ गे होआ भैया रे सेंदरा टोंका। ई डंडिन एका रागे नू पाड़नर, यानी इस गाना को जतरा राग में गाते हैं, ठीक है, जतरा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है केरका परिया गही एवंदा छाँव मनी, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा क्योंकि देखिए, टेंस जो काल है, परिया है, इसके तीन भेद होते हैं, है ना, भूतकाल, भविष्यकाल और वर्तमान काल। और भूतकाल और वर्तमान काल के भी चार चार भेद होते हैं, है ना। तो केरका परिया यानी कि भूतकाल, इसके चार प्रकार होते हैं। बक ही मनेता, नेक्स्ट है बक ही मनेता जुटरकन बकपून बानर, है ना, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। इन्नेलन्ता पुथी तली, इन्नेलन्ता पुथी क्या है? तो देखिए वहाँ पर जब मैंने आप लोगों को शायद इग्नेस कुजूर जी के बारे में पढ़ाया था तो मैंने कहा था कि इन्नेलन्ता जो है इसको पहला उपन्यास माना गया है, लेकिन जो हमारे लेखक है इसके इग्नेस कुजूर जी, उनके हिसाब से ये उनकी कहानी की पुस्तक है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, है ना, उपन्यास। नेक्स्ट है आपका फूलो अरा पुनाइसिन बेद्दर की एड़पा ने ओन्द्रनर, तो तंग मामुस, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। दौ बिल्ली डैश पुथी तली, तो ये कथडंडी है, ठीक है, कथडंडी, कथडंडी यानी कि कविता। नेक्स्ट है 30 नंबर देखिए, चैजका कथडंडी पुथी गही पेंछोराय ने तली, तो इसका ऑप्शन आपका डी होगा क्योंकि इनमें से कोई भी नहीं है, तो डी ही होगा इसका ऑप्शन।
नेक्स्ट है आपका, हाय रे एंगदन बीस बीसीएन जिला जशपुर जदोपुर नू एंगदन बीसीएन डैश डंडी तली। मतलब यहाँ पर गाने के बारे में पूछा जा रहा है कि ये किस चीज़ का गाना है, बेंजा, करम, खद्दी या एकदा हूँ मला। तो इसमें से ऑप्शन नंबर ए सही होगा, बेंजा डंडी। नेक्स्ट है आपका 32 नंबर देखिए, कुँड़ुख़ लोक साहित्य पुथी गही बीड़ना चान तेंगा। मतलब वहीं पब्लिकेशन डेट पूछा जा रहा है। तो इस किताब का जो आ, किस साल ये प्रकाशित हुआ था, ये हुआ था आपका ऑप्शन नंबर बी 2013 में इसका प्रकाशन हुआ था। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। तो जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछता है ना वो आ, कोई बुक के बारे में पूछ लेते हैं, जैसे कि आपका हो गया कुँड़ुख़ लोक साहित्य या फिर उरांव लोक साहित्य। इसी तरीके से एक बार आपका उरांव साहित्यकार पूछा गया था क्वेश्चन में। तो इस तरीके से क्वेश्चंस पूछते हैं। नेक्स्ट है आपका एकता गोट पिंजका गही नमूद मल्ली। तो गोट पिंजका के बारे में पूछा जा रहा है, तो फौद तो है, पेट भी है और बैसकी भी है, तो इम्बा नहीं है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा, इम्बा। ये गोट पिंजका का उदाहरण नहीं है। नेक्स्ट है आपका 34 नंबर देखिए, अंजेला डैश टीप तली। मतलब अंजेला जो है ये है क्या, तो ये है आपका कतखीरी। ठीक है, कतखीरी, तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा आपका। सिलेबस कुँड़ुख़ का JSSC सिलेबस देखिएगा, उसमें कतखीरी लिखा हुआ है, कतखीरी में आपका 8 दिया हुआ है, है ना, तो अंजेला भी आपका कतखीरी है। नेक्स्ट है आपका 35, समका ही माने तेंगा। मतलब समका का यहाँ अर्थ पूछा जा रहा है, तो इसका अर्थ होगा आपका डी, संसार का। नेक्स्ट है आपका जट्ठे डंडिन एका चंदोनु मल पाड़नर। देखिए जट्ठे डंडी कहने का मतलब कि जो गर्मी के मौसम में गाया जाने वाला जो गाना है, है ना, तो सावन, भादो, कुंवार, इन मौसम में तो नहीं गाया जाता है। तो मुझे लग रहा है इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, इबड़ा एकदा हुमला। ठीक है, तो अगर कुछ और होगा तो आप लोग एक बार कमेंट करके मुझे बताइएगा। नेक्स्ट है आपका फूलो अरा पुनैस, नेक्स्ट है आपका फूलो अरा पुनैसिन तंग ममुस एड़पा एका खंधानु उन्द्रदर्स। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका सही होगा बी। तो यहाँ खंधा पूछा गया है, है ना, तो शायद मैं कहीं ना कहीं आप लोगों को बोली थी कि आप लोगों को याद रखना होगा, दृश्य भी पूछ सकते हैं, तो दृश्य से पूछा गया है। इसमें दो क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक है, तो ये तो आपका फूलो और पुनई को उसके मामू घर किस खंधा में लाता है, तो ये पूछा गया था। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, चौथे खंधा में, है ना, चौथा खंधा। नेक्स्ट है आपका एड़ गोटंग बिटी बिता नन, बिदा ननुत, तो एड़ गोटंग पुना बिटी बगर बरोर, ई डीड़ एका टीपती होतार किरी। तो ये जो लाइन है ये आपका पचगी परिया से लिया गया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा, पचगी परिया।
नेक्स्ट देखते हैं, लेड़गस नेखय मलदौ लूरन धरचस। तो लेड़गस जो है वो अपने पिता के ही बुरे बुद्धि को सीखा, है ना, बुरे चाल चलन, बुरा ढंग को सीखा। तो उसके पिता का नाम क्या था? ढक्कर्स। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट है, ठकुर उन्दुल ठकरनर ख़ीरी नू बड़ियस गही नामे एन्दरा रहचा, एन्दरा नामे रहचा बड़ियस ही? तो उसका नाम था आपका भीखन, ठीक है, तो भीखन नाम था उसका, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, परितका जातियर टीप ही टूड़ू ने तली। तो इसके जो टूड़ू है वो है आपके डॉक्टर हरि उराँव, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, हूस गही बग्गे गनिया तेंगा। अब यहाँ पर हूस का बहुवचन पूछा गया है, तो आर तो नहीं होगा, ईर भी नहीं होगा, है ना, हूसिम, हूसिम भी नहीं होगा, हूर होगा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट है आपका, होना गही बिड़दो बक तेंगा। तो हो सकता है कि होना का कुछ लोगों ने चीना भी ऑप्शन टिक कर दिया होगा, लेकिन होना का चीना नहीं होगा, इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, उन्दरना। होना का जो विपरीत शब्द होता है वो होता है आपका उन्दरना। नेक्स्ट है आपका, दवले कुजूरस गही टूड़का टीप तली। तो इसमें से क्या क्या दवले कुजूर जी ने लिखा है? देखिए, अचरन ची अयंग, ये वाला तो आपका कविता ही है, है ना, तो इसे तो इन्होंने लिखा है। और जुड़ी पेल्लो, ये भी इन्होंने लिखा है, ठीक है। तो नेक्स्ट है आपका एम्बा तुलुंग, है ना। तो अब देखिए, अचरन ची अयंग भी लिखा है, जुड़ी पेल्लो भी लिखा है, तो है ना, अगर आप लोग को ऑप्शन नंबर 3 के बारे में नहीं पता कि एम्बा तुलुंग इन्होंने लिखा है या नहीं, और ऑप्शन नंबर डी आपका दिया हुआ है इबड़ा हुरमी, तो इसका ऑप्शन नंबर डी ही सही होगा, है ना, इबड़ा हुरमी। तो ये सारी चीज़ें दवले कुजूर जी ने लिखा है। नेक्स्ट देखते हैं, एम चिच्चन एरखदम, फुनगिन पीतदम, अर्रा फर्रा आलर फालर किचरी कूरदम, निंगा गे अम्म चिओम, ई डीड़ एका टीप ती होचका रई। तो ये वाला लाइन किस कहानी से लिया गया है? कुकोय बारात या असुरर दरा लोधरर, उढ़ारी या फिर जुड़ी। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा आपका, असुरर दरा लोधरर। नेक्स्ट है आपका, खल्ली अयंग लीला पुथी गही बीड़ना चान तेंगा। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट है आपका, आर गही भेदन अख़आ बलकत ईदिम नमा गे मलदौ मंजा, है ना। तो ई डीड़ एका टीप ती होचका रई, तो ये वाला जो लाइन है वो किससे लिया गया है? कविता है, छोटा नागपुर, परतका जातियर या ख़ेख़ेल कमआ सोना या फिर पुरखा डहरे। तो ये आपका लिया हुआ है ऑप्शन नंबर बी, परितका जातियर से लिया गया है, ठीक है। और परितका जातियर के लेखक कौन है? डॉक्टर हरि उराँव।
नेक्स्ट है आपका बेचन उराँवस ही गही टूड़का पुथी गही नामे तेंगा। तो बेचन उराँव की लिखी हुई एक कहानी थी, उसका नाम था एंग्है एड़पा, जो कि आपका 2011 में पब्लिश हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है आपका बीड़िन ने ठकचा दरा होरमा ख़द्दारिन पिटता, सॉरी। नेक्स्ट है आपका बीड़िन ने ठकचा दरा होरमा ख़द्दारिन पिटताचा। तो ये आपका चंदो अरा बीड़ी कहानी से लिया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए देखिए, बेलस, बी देवान, या सी चंदो, या फिर तंगदई। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, चंदो। तो चंदो ही तो है जो बीड़ी को आ, मतलब कि ठगी और उसके बच्चों को मरवा दी। नेक्स्ट है आपका एका टीप नू भुट्टल गो अड़खा अड़खन पूड़ा मुस्गना गही कत्था बाचकारी। तो ये किस में कहा गया है, किस कविता में कहा गया है? तो ऑप्शन नंबर ए देखिए, अचरंची अयंग, ऑप्शन नंबर बी अड़खा चीखिल, या ऑप्शन नंबर सी खेखिल खंजपा, या ऑप्शन नंबर डी खेखिलन कमा सोना। तो इसका ऑप्शन आपका सही होगा अड़खा चेखिल, ठीक है, अड़खा चेखिल। तो इसके राइटर महावीर उरांव हैं, ठीक है, महावीर उरांव। नेक्स्ट देखिए, रमिया सन्नी तंगदासिन एकसन तैया लगी। रमिया सन्नी तंगदासिन एकसन तैया लगी, आसाम या भोटांग या फिर नेपाल या रांची। तो ये वाला जो है ये आपका उड़ारी से लिया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा, रांची। रांची भेजती है अपने छोटे अपने छोटे वाले बेटे को पढ़ने लिखने के लिए। नेक्स्ट है आपका नम्है हीरा नागपुर नु निंदकारी, इंदिरा इंदिरा नम्है हीरा नागपुर नु निंदकारी, सोना रूपा, कोयला या फिर पन्ना या फिर इबड़ा हुर्मी। तो इबड़ा हुर्मी है ना, डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है आपका रमिया घी संगीय इन्नू ने मल रहचा। ये वाला थोड़ा डिटेल पूछ लिया गया है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि रमिया के दोस्त कौन नहीं थे। तो तितरी तो थी, इतवारी भी थी और बिगाइन भी थी, तो कर्मी नहीं थी, ठीक है, कर्मी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। नेक्स्ट है आपका झगड़ुस मैया ने सक नना लग गया। तो ये शक से लिया गया है। तो झगड़ू की जो पत्नी होती है वो उस पर शक करती है। तो उसकी पत्नी का नाम क्या था? बुधनी, सुमरी या टुम्पा या इबड़ा हुर्मी। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, बुधनी थी, है ना। बुधनी झगड़ू की बीवी थी और बुधनी झगड़ू के ऊपर शक करती है, है ना। झगड़ू और सुमरी के बारे में गलत सोचती है। और जो टुम्पा है, टुम्पा कौन है, टुम्पा कौन होता है? वो होता है आपका झगड़ू का बेटा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका उरांव लोक साहित्य गही बिड़ना चान तली।
तो ऑप्शन नंबर ए देखिए 2011 या ऑप्शन नंबर बी 2013 या सी 2019 या फिर डी 2021। तो किताब से काफ़ी क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, किताब का आ, किस साल वो प्रकाशित हुआ या उसके राइटर कौन है, है ना। और थोड़ा राइटर के बारे में भी देख लीजिएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, 2021। 2021 में उरांव लोक साहित्य प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट है, टंकी नू अख टटखा रई, एका गुनखी गही नमूद तली। तो ये आपका, तो ऑप्शन नंबर ए देखिए गुन गुनखी, ऑप्शन नंबर बी लेखा गुनखी या ऑप्शन नंबर सी जोखा गुनखी या ऑप्शन नंबर डी चुंगुल गुनखी। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, लेखा गुनखी। नेक्स्ट है आपका गोट पिंजका गही नमूद एकता तली, यानी कि कौन सा इसका नमूना है ये पूछा जा रहा है। इम्बा यानी कि अम, ऑप्शन नंबर बी इम्बा या ऑप्शन नंबर सी बसकी या ऑप्शन नंबर डी नड़ी। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ये इसका नमूना है। नेक्स्ट है आपका टिपल उइजी पिंजका गही नमूद तली। ऑप्शन नंबर ए एन या बी नीन, ऑप्शन नंबर सी नीकीम या ऑप्शन नंबर डी हुदिम। तो टिपिल उइजी पिंजका का नमूना जो है यानी कि जो उदाहरण है वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी हुदिम। नेक्स्ट है अयंग जिया लीला नु लीला ईद उर तलनर। देखिए कुछ कुछ क्वेश्चन ना रिपीट हुआ है, है ना। तो आप लोगों को करना ये है कि रिसेंट में एक एग्ज़ाम हुआ था, है ना, तो उसमें ये वाला क्वेश्चन मैंने देखा था। तो आप लोगों को करना यही है कि जितने भी आ, मतलब कि कुड़ुख का मतलब एग्ज़ाम हुआ है, है ना, तो उनके क्वेश्चन पेपर भी देखिए क्योंकि क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर ए देखिए सीता या ऑप्शन नंबर बी झुम्पा या ऑप्शन नंबर डी ठेपा या ऑप्शन नंबर डी इन्नूती इकदा हुमला। तो देखा जाए तो ये तीनों ही नहीं थे, है ना, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, इन्नूती इकदा हुमला। नेक्स्ट देखिए डॉक्टर निर्मल मिंज एका पुथी की तर्जुमा नंजका रदस। तर्जुमा का मतलब होता है अनुवाद, ट्रांसलेशन। तो ऑप्शन नंबर ए देखिए Kurukh grammar, option number B चुरकी डहरे या ऑप्शन नंबर सी उरांव फोकलोर या ऑप्शन नंबर डी कथबिल्ली। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए Kurukh ग्रामर। तो कुड़ुख ग्रामर जो है ये रेव हॉर्न की लिखी हुई है जो कि 1900 में छपी थी, है ना। तो डॉक्टर निर्मल मिंज ने इसे देवनागरी में आ, मतलब कि ट्रांसलेट करके इसका प्रकाशन कराया।
तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा आपका, कुँड़ुख़ ग्रामर। नेक्स्ट है आपका, मुन्द रूपे ती संस्कार डैश इवंदा किसिम ही मनी। तो संस्कार के बारे में यहाँ पूछा जा रहा है, है ना। तो एक तो जन्म संस्कार होता है, है ना, फिर उसके बाद आपका शादी संस्कार होता है, फिर मृत्यु संस्कार होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, मुन्द, यानी कि तीन। नेक्स्ट है आपका, ची आयो कै रोज ती कीड़म रअदन, ई डीड़ एका टीप ती होचका रई। तो आ, <clears throat> देखा जाए तो यहाँ पर जो भी आ, मतलब कि एक तो यहाँ पर कंफ्यूजन ये हो सकती है कि ये अयंग जिया से कहीं लिया हुआ है या फिर शक से लिया हुआ है, है ना। तो यहाँ देखा जाए तो अयंग जिया कहीं पर भी नहीं है, तो बिल्कुल आसान था ये। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका, सक। 63 नंबर देखिए, एका उइजी पिंजका एकअम पिंजका तरा चुंगुल ईदई अदिन डैश बअनर। तो यहाँ पर तो ऑप्शन टिक ही है, चुंगुल गुनखी। नेक्स्ट है आपका, कुँड़ुख़ कत्थबिल्ली पुथी ही टूड़ू ने तली। तो यहाँ पर कुँड़ुख़ कत्थबिल्ली के बारे में पूछा जा रहा है, इसके लेखक कौन है? इसके लेखक है आपका पीसी बेक, है ना, पीसी बेक। नेक्स्ट है, हाय रे एंग्है लोहरदगा बंगड़ भैया रे, कसा पितर सोंगोड़ सोंगोड़ बई, ई डीड़ एका टीप ती होचका रई। तो यहाँ पर तो ऑप्शन टिक ही है, तो ख़ेख़ेल ख़ंजपा ती होचका रई। नेक्स्ट है आपका, नीन एन्देरगे निंगड़ीसिन देवान मला कमतआदी, निंगड़ीस हूँ गा अकय लूरगर रअस। तो इसके बारे में क्या पूछा गया है यहाँ पर, ये चीज़ नहीं बताया गया है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, पैंचा लूर ती उर्मी नलख मला उरखी, यानी कि मल मनी। नेक्स्ट है आपका 67 नंबर देखिए, डॉक्टर हरि उराँव डैश अतख़ा का, अतख़ा कागद ही पेंछोराय तलदस। तो ऑप्शन नंबर ए है आपका कुँड़ुख़ डहरे, ऑप्शन नंबर डी सरना फूल, या ऑप्शन नंबर सी बकपुन, या फिर ऑप्शन नंबर डी इबड़ा हुरमी। देखिए, किताब में सरना फूल दिया हुआ है, बकपुन भी दिया हुआ है, और देखिए एक ऑप्शन नंबर है आपका डी इबड़ा हुरमी। तो जब ये दोनों ही हैं, अगर आपको इसके बारे में नहीं पता तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा ना, है ना। तो दो तो आप लोगों को पता होगा कि सरना फूल और बकपुन, लेकिन कुँड़ुख़ डहरे के बारे में अगर नहीं पता होगा तो ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है इबड़ा हुरमी, तो कौन सा सही होगा? इबड़ा हुरमी ही सही होगा। तो नेक्स्ट देखिए, हिंदी भाषा और कुँड़ुख़ भाषा क्रियाओं का प्रकारात्मक अध्ययन नेखय टूड़का पुथी तली। तो ऑप्शन नंबर ए देखिए विमल टोप्पो, बी पीसी बेक, या option number C doctor Hari Oraon, या ऑप्शन नंबर डी अहलाद तिर्की।
तो इसका आंसर है आपका option number C, doctor Hari Oraon. और ये वाली जो किताब है, ये वाली किताब आपका 2010 में प्रकाशित हुई थी। तो किताब कब पब्लिश हुई ये जानना भी आप लोग के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्वेश्चन इनसे भी बन रहा है, है ना। तो कौन सी किताब किसकी है और ये किस साल पब्लिश हुई, ये सब पूछा जा रहा है। नेक्स्ट देखते हैं, 1921 ईस्वी चान नू डैश ही कुन्दुरना मंजकी रहचा। तो ऑप्शन नंबर ए देखिए अहलाद तिर्की, या ऑप्शन नंबर बी दवले कुजूर, या ऑप्शन नंबर सी इंद्रजीत उरांव, या फिर option number D doctor Nirmal Minz. तो 1921 में आपका दवले कुजूर जी का जन्म हुआ था, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है आपका ढक्कर एका एदना नू भोटांग राजी कादस। अब जो ढक्कर है, अयंग जिया नाटक के बारे में पूछा जा रहा है कि ढक्कर जो है वो किस एदना में भोटांग राजी, मतलब भोटांग राज्य जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए देखिए मुन्दता, ऑप्शन नंबर बी नाख्ता, या ऑप्शन नंबर सी पंचे, या फिर ऑप्शन नंबर डी सोयता। तो इसका आपका आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर ए मुन्दता। तो मुन्दता एदना में जो ढक्कर है वो अपनी बेटी फूलों को लेकर के भोटांग राज्य के लिए निकल जाता है, लेकिन रास्ते में कुछ चोर डकैत मिल जाते हैं, जिसके वजह से ढक्कर को अपनी बेटी को वहीं छोड़ करके भागना पड़ता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 71 नंबर, 1970 ईस्वी चान नू डॉक्टर निर्मल मिंज एका कोहाँ लुड़कुड़ियम कुल्लियस। ऑप्शन नंबर ए देखिए मारवाड़ी, या ऑप्शन नंबर बी संत पॉल, या ऑप्शन नंबर सी गॉसनर, या ऑप्शन नंबर डी जेवियर। तो इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी गॉसनर। 72 देखिए, सक ख़ीरी नू टुम्पा तम्बस गही एन्देर नामे रहचा। तो ऑप्शन नंबर ए झगड़ू, झुम्पा, कलुआ या बगड़ू। बगड़ू तो आपका पचगी परिया का है, है ना। और तो इसका आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, झगड़ू। नेक्स्ट है आपका 73 देखिए, कुँड़ुख़ पुरखा डंडी गही बिहाइत तली, यानी कि विशेषता है। तो इसका आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, इबड़ा हुरमी। नेक्स्ट है आपका 74 देखिए, कुँड़ुख़ पुरखा डंडी नू डैश भाखा बग्गे मिसरकी रई। तो मुंडारी, खड़िया, नागपुरी या इबड़ा हुरमी। तो इसका आंसर सही होगा आपका ऑप्शन नंबर डी इबड़ा हुरमी।
नेक्स्ट देखते हैं 75 नंबर, एंग्है हूँ आलर रअनर एड़ो तरती पंच जुमाबर नेवई तोड़ता खने दौ मनो, एन्ने ने बाचा। तो ऑप्शन नंबर ए देखिए पढ़ियर, या बी तिलियस, या option number C बड़ियस, या ऑप्शन नंबर डी बेलस। तो ये वाला जो है चिगलो गही नेवई है ना, तो इस वाले कहानी से लिया गया है। तो तिलियस तो नहीं होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, बड़ियस, कुँड़ुख़ बड़ियस। नेक्स्ट है आपका नितिम नितिम सपड़ारएन अयंगो उन्दुल बेचा पोल्लेन यो एका परब ता डंडी तली। तो इसमें ना थोड़ा सा मुझे डाउट है, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये आपका सोहराई का है, है ना। तो अगर किसी और का होगा तो आप लोग एक बार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, पर सोहराई मुझे लग रहा है। नेक्स्ट है आपका 77 देखिए, संस्कार डैश संस्कार नू डंडी बग्गे ख़क्खरी। तो वो आपका बेंजा संस्कार में गाना ज़्यादा मिलता है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका लीला अरा झरियो गही दोस्ती यारी एकसन मनी। तो ये झरियो मला झरना कहानी का है। तो पेठ नू मनी का जतरा नू मनी का लुड़कुड़िया नू का डहरे नू। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, लुड़कुड़िया नू। नेक्स्ट है आपका जीनन नीन मानिम मोधरकै एका टीप नू बाचका रई। ऑप्शन नंबर ए जुड़ी, या ऑप्शन नंबर बी नीन जुड़ी, या ऑप्शन नंबर सी जिया ख़ोंतखरी, या ऑप्शन नंबर डी नाम उज्जोत एकासे। तो इसका ऑप्शन नंबर जिया ख़ोंतखरी ठीक होगा, है ना, तो ऑप्शन नंबर सी। पुनईस तंग मामूसिन मेख़ा कादस दरा एकसन बेड़ारदस कादस। तो फूलो की जो माँ होती है, है ना, अयंग जिया नाटक में फूलो की माँ जो होती है वो पुनई को भेजती है अपने मामू को बुलाने के लिए, और पुनई जाता है और फिर वो खो जाता है। कहाँ खोता है? पेठ नू, का टोड़ंग मझी नू, का जतरा नू, का इया ती एकदा हूँ मला। तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा, टोड़ंग मझी नू, मतलब जंगल के बीच में वो खो जाता है। फिर उसके बाद उसे फूलो मिलती है, है ना। तो दोनों भाई बहन को फिर से चोर पकड़ लेते हैं और फिर उसके मामू उसे आकर के बचाते हैं, फिर उसके बाद घर ले जाते हैं। 81 देखिए, कुँड़ुख़ भाषा शिक्षण एवं साहित्य पुथी ही टूड़ू ने तली। ऑप्शन नंबर ए डॉक्टर हरि उराँव, या बी प्रोफेसर महेश भगत, या ऑप्शन नंबर सी प्रोफेसर रामदास उराँव, या ऑप्शन नंबर डी डॉक्टर रामकिशोर भगत। तो वैसे ये इन राइटर के बारे में पूछा तो नहीं गया था, पर हाँ, ये प्रोफेसर महेश भगत जी की किताब है, जिसका जो कि आपका पब्लिश कब हुआ था? 2013 में। ठीक है, 2013 में ये किताब इनकी पब्लिश हुई थी, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका ची अयंग कोकरो तुम्बा एन अयंग जुगी मना कादन राजी गा कीड़ा मंजा एन अयंग जुगी मना कादन मइय्याँ टूड़का डैश डंडी तली। कौन सा गाना है? असारी या धुड़िया या खद्दी तोकना या लुजकी। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा आपका, खद्दी तोकना। नेक्स्ट है आपका असारी डंडी बग्गे एन्दरा ती नाता उई। देखिए असारी गाना जो है वो आपका खेती पाती से इसका संबंध होता है, है ना। तो जब खेती की जब शुरुआत होती है तब इस गाना को गाया जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, खेती पाती। नेक्स्ट है आपका पद्दियर बढ़िया सिन पंच ओन्द्रआ गे ए उल्ला चिच्चर, कितना दिन दिए थे? तो ओन्द, एंड़, मून्द या नाख। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, टिक वैसे ही है। तो 4 दिन दिया गया था, तो 4 दिन में उसे पंचों को लेकर के आना था। नेक्स्ट है आपका 85, कुँड़ुख़र गही नेग अरा धरम नेखय टूड़का टीप तली। तो ऑप्शन नंबर ए होगा दवले कुजूर या बी जम्बुआ कुजूर या सी इंद्रजीत उराँव या फिर option number D doctor Franziska Kujur. तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, जम्बुआ कुजूर। तो जम्बुआ कुजूर जी की लिखी हुई है ये। नेक्स्ट है झरियो तंगड़ी गही एन्देर नामे तली। तो झरियो की बहन का क्या नाम होता है? झरना, लीला या झुनू या बतिया। तो लीला भी इस कहानी में देखा था आप लोगों ने, झरियो मला झरना, तो लेकिन लीला तो झरियो की दोस्त होती है। इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, झुनू। नेक्स्ट है आपका जिया ख़ोंदख़री टीप नू नेखय जिया ख़ोंदख़री। ऑप्शन नंबर ए अयंग गही या बंगस गही, ख़द्दर गही या फिर होरमर गही। तो इस कविता में अयंग, अयंग ही है ना, अयंग ही। तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा। 88 देखिए, ई पुथी दौ रई, ई बकपुन नू दौ बक एन्दरा ही बिहाइत तेंगा लगी। बिहाइत मतलब विशेषता होता है, तो किसकी विशेषता बता रहा है दौ? तो ये पुथी का बता रहा है ना, तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा, पुथी। नेक्स्ट है आपका कुँड़ुख़ ख़ोंड़हा नू धुमकुड़िया एवंदा किसिम गही मनी। तो धुमकुड़िया आपका दो तरह का होता है, एक जोंख़ एड़पा जिसे कहा जाता है और एक पेल्लो एड़पा कहा जाता है, है ना। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट है आपका जुड़ी टीप गही टूड़ुस ने तलदस। तो जुड़ी जो कविता है इसके लेखक कौन है? दवले कुजूर या इंद्रजीत उराँव या डॉक्टर हरि उराँव या प्रोफेसर महावीर उराँव। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा आपका, दवले कुजूर। नेक्स्ट है आपका तली गही बिड़दो बक तेंगा। तो तली का विपरीत शब्द क्या होता है? हिके, मलतली या मल्ली या मलहिके।
तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा आपका, मल्ली। नेक्स्ट है, रंपा चलपा एका जतरा नू अर्गनर। ऑप्शन नंबर ए बेड़ो जतरा, या ऑप्शन नंबर बी मुड़मा जतरा, या ऑप्शन नंबर सी ईद जतरा, या ऑप्शन नंबर डी रथ जतरा। तो मुझे ऐसा, मुझ, मेरे हिसाब से इसका आंसर बी सही होगा, मुड़मा जतरा। ठीक है, अगर लेकिन कुछ और होगा तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट है आपका 93, देखिए, तीना गही संगी बक एन्दरा तली। तो तीना का संगी बक पूछा, पूछा जा रहा है, तो तीना का जो संगी बक है वो हो क्या होगा? डिब्बा, अड्डे, चोखे या इबड़ा हुरमी। इबड़ा हुरमी तो नहीं ही होगा, है ना, तो डिब्बा होगा, ऑप्शन नंबर ए। तीना डिब्बा साथ साथ आता है। नेक्स्ट देखिए, एका पेठ नू लॉटरी बीसरा लग्गिया। तो ये लॉटरी, अ, कतखीरी से लिया गया है, तो कौन से, अ, बाजार में, मतलब किस बाजार में लॉटरी बिक रहा था? सामुकतला, इतवारी या हौसीमारा या सतरंजी। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा आपका, सामुकतला। नेक्स्ट है आपका, ठकरिस नेकन नेकन ठकचका रहचस। ठकुर, अ, ऑप्शन नंबर ए बढ़िया सिन, या ऑप्शन नंबर बी मलंग लदू सिन, या ऑप्शन नंबर सी बेला सिन, या ऑप्शन नंबर डी इबड़ा हुर्मी, इबड़ा हुर्मी। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, क्योंकि उसने सभी को ठगा था। उसने बढ़िया को भी ठगा था, मलंग लदू सिन्हू ठगचका रहचस, अरा बेला सिन्हू ठगचका रहचस, है ना। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा आपका, इबड़ा हुर्मी। नेक्स्ट है आपका, आह्लाद तिर्की, तिर्किस गही कुंदरना डैश ईस्वी चान्नू मंजकी रहचा। Option number A 1915, option number B 1917, option number C 1921, option number D 1923। वैसे यहाँ पर आह्लाद तिर्की जी के जन्म के बारे में मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर ना उनकी दो, अ, सन दिया जाता है, एक तो आपका 1917 है और दूसरा है आपका 1914। तो 10 फरवरी 1914 उनके परिजनों के हिसाब से, अ, ये उनका, अ, जन्म, जन्मतिथि है, और लेकिन यहाँ पर 1914 नहीं दिया हुआ था, है ना, तो आपका 1917 सही हो जाएगा, 2 फरवरी 1917। नेक्स्ट है आपका, नीम गही ओंद गनिया इंद्रा मनो। अब यहाँ नीम का एक वचन पूछा गया है, तो नीम का एक वचन क्या होगा? एन, एम, एंगन, ये सब तो नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, नीम। नेक्स्ट है, डंडा कट्टना नु इंद्र इंद्र आलो ही चाड़ मनी। अच्छा, ये वाला क्वेश्चन भी रिपीट हो रहा है, मुझे लग रहा है ये म्युनिसिपैलिटी में शायद आया था। तो चूल्हा खर्च की या फिर खेर बी, आपदा तिखिल या ऑप्शन नंबर डी इबड़ा हुर्मी।
तो इसका ऑप्शन आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा कि इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है डंडा कटना नेग को करने के लिए। नेक्स्ट है आपका कुक्कोस बरचका रहचस एका परिया गही नमूद तली। तो ये आपका रअना, तो इसका ऑप्शन है आपका रअना परिया, ऑप्शन बी बरना परिया, ऑप्शन नंबर सी केरका परिया या ऑप्शन नंबर डी चेड़ा परिया। चेड़ा परिया का नाम का तो कुछ होता नहीं है, है ना, तो डी तो वैसे ही कट जाएगा। तो ये होगा आपका ऑप्शन नंबर सी केरका परिया। नेक्स्ट है आपका रकस बेलस सैका तीखिल अंड़सतू आलारिन डैश नू खुटआ लगियस दरा मोखा लगियस। ऑप्शन नंबर ए किसमें खूटता था? तेला खुटा में या पन्ना ही खुटा में या बांस खुटा में या अइय्या ती एकदा हूँ मला। तो वो आपका जो रकस बेलस था वो आपका तेला खुटा में लोगों को बांध कर खाता था। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा आपका, तेला खुटा। तो ये वाला हम लोगों ने 100 क्वेश्चन डिस्कस किए, है ना। कुछ कुछ क्वेश्चन में मुझे भी थोड़ा सा डाउट है, अगर आप लोग को लगता है कि नहीं इसका आंसर ये होगा तो आप लोग एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.